नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, nobel prize इसकी घोषणाएं हो चुकी हैं और ये 10 दिसंबर को दिया जाएगा। अक्टूबर महीने में इसकी घोषणा होती है और सभी छह के छह की घोषणाएं हो गई है विजेताओं की। तो ऐसे में यहाँ से क्वेश्चन बनना लाजमी है। आपका जो भी आने वाला एग्जाम है आपके लिए यहाँ से एक क्वेश्चन तो बनेगा ही बनेगा। अब अगर आपका एक नंबर का क्वेश्चन है तो समझिए एक नंबर पक्का है आपका, दो नंबर का क्वेश्चन है तो दो नंबर आपका बन जाएगा यहाँ से, क्योंकि nobel prize से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो इस वीडियो में खास क्या रहेगा? इस वीडियो में खास ये रहेगा कि हम लोग ना सिर्फ इस बार के विजेताओं को जानेंगे, बल्कि हम लोग nobel prize से बनने वाले जो स्टैटिक हैं उनको भी जानेंगे, इंडिया के जो जो विजेता रहे हैं उनको भी जानेंगे और क्वेश्चन आंसर माध्यम के भी से, आ, से हम लोग जानेंगे। तो बहुत अच्छी और इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, देखते ही देखते सब कुछ याद हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले nobel prize के बारे में जान लेते हैं कि ये नोबेल पुरस्कार होता क्या है और इसकी शुरुआत कैसे हुई। तो देखो, नोबेल पुरस्कार ना ये छह क्षेत्रों में दिया जाता है और ये छह क्षेत्र अपने आप में इसके सबसे बड़े पुरस्कारों में नोबेल पुरस्कार की बात आती है। यानी जिन छह क्षेत्रों में दिया जाएगा उसका सबसे बड़ा पुरस्कार nobel ही है जो आप पढ़ने जा रहे हो। इसको किस कंट्री के द्वारा दिया जाता है? तो ये स्वीडन कंट्री के द्वारा दिया जाता है और स्वीडन कंट्री के द्वारा पांच प्रकार के दिए जाते हैं। एक शांति का पुरस्कार है वो नॉर्वे के द्वारा दिया जाता है। ये बात याद रखना, नॉर्वे की संसद है ओस्लो, उसके द्वारा शांति का nobel दिया जाता है। बाकी के जो पांच हैं वो दिए जाते हैं स्वीडन के द्वारा। कौन कौन से हैं छह, अब सबको जान लो नाम। तो फिजिक्स में दिया जाता है यानी भौतिकी का nobel, इसके अलावा केमिस्ट्री में यानी रसायन का nobel दिया जाता है, मेडिसिन में दिया जाता है यानी चिकित्सा क्षेत्र में दिया जाता है, इसके अलावा इकोनॉमी में दिया जाता है, इकोनॉमी में सबसे अंत में शुरू किया गया था तो इकोनॉमी यानी अर्थशास्त्र का nobel दिया जाता है, साहित्य यानी लिटरेचर में दिया जाता है। तो ये तो पांच हो गए स्वीडन वाले। एक शांति का nobel दिया जाता है जो कि नॉर्वे की संसद ओस्लो देती है। ठीक है, तो ये छह प्रकार के नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं और ये नोबेल पुरस्कार ये प्रत्येक वर्ष दिए जाते हैं। शुरुआत कब से हुई थी इसकी? इसकी शुरुआत हुई थी दोस्तों 1901 से। 1901 में पहला nobel दिया गया। अब ये जो पांचों हैं, देश तो आप जान गए, लेकिन संस्थाएं कौन-कौन सी देती हैं इनको nobel, इनको जान लीजिए। तो Royal Swedish Academy of Sciences है, इसके द्वारा साइंस में जैसे कि फिजिक्स हो गया ये भी एक साइंस है, केमिस्ट्री हो गया ये भी एक साइंस है, इकोनॉमिक साइंस भी ये इसी के द्वारा दिया जाता है। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और इकोनॉमिक का Royal Swedish Academy of Sciences देता है। इसके अलावा अगर मेडिसिन का पूछा जाए तो मेडिसिन का दिया जाता है दोस्तों Nobel Assembly at the Karolinska Institute के द्वारा। ये, ये फिजियोलॉजी मेडिसिन के लिए या कहें मेडिसिन का या कहें चिकित्सा क्षेत्र का nobel ये देता है। इसके अलावा लिटरेचर का स्वीडिश एकेडमी के द्वारा दिया जाता है और नॉर्वेजियन nobel कमेटी के द्वारा पीस का यानी कि शांति का nobel दिया जाता है।
इसमें एक गोल्ड प्लेटेड ग्रीन गोल्ड का कुछ इस प्रकार से रहेगा, मेडल रहता है, एक डिप्लोमा मिलता है, certificate and a monetary award मिलता है 11 मिलियन स्वीडिश क्रोन का, 11 मिलियन का। समय समय पर चेंजेस किए जाते रहते हैं और अगर जैसे मान लो कि दो विजेता हैं तो फिर वो जो 11 मिलियन है वो दो में बट जाएगा। अगर मान लो तीन विजेता हैं तो वो जो prize है वो तीन लोगों में बट जाएगा, ठीक है ना, इस प्रकार से दिए जाते हैं। तो अगर एक विजेता है तो वो पूरा पूरा पैसा पाएगा। इतना क्लियर हो गया। शुरुआत कब से हुई? 1901 से हुई। अब देखो, ये पुरस्कार दिया जाता है अल्फ्रेड nobel की याद में। अल्फ्रेड nobel एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने डायनामाइट की खोज करी हुई थी। ये रहे अल्फ्रेड nobel. डायनामाइट एक विस्फोटक होता है। इन्होंने जब खोजा था तो ये इस पर्पज से खोजे थे कि जो खदानें होती हैं, माइंस वगैरह होती हैं, उनमें विस्फोट करके उनको तोड़ा जा सके, जिससे कि माइनिंग करने में आसानी हो सके। लेकिन आगे आने के दौरान जैसे जैसे समय बीतता गया, लोग दूसरी तरीके से यूज करने लगे, लोग इसका यूज बम धमाकों में करने लगे। अब इससे ये हो गए बड़े परेशान, ये परेशान हो गए, दुखी होने लगे कि ये मैंने क्या खोज डाला, ये तो मानव के हिंसा के लिए यूज किया जा रहा है। ठीक वैसे ही जैसे आपने ओपेनहाइमर का केस देखा था कि उन्होंने परमाणु बम की खोज की, उसके बाद फिर वो पछतावा हो रहा था उनको, उसके खिलाफ उन्हें बहुत सारी लड़ाइयां लड़नी पड़ी कि ये मैंने क्या खोज दिया, ये मानव समाज के लिए दिक्कत है। तो ऐसे ही ये भी हो रहा था इनके साथ। तो फिलहाल ये ये सोचे कि चलो अब हमने खोज तो दिया है, डायनामाइट के आविष्कार तो कर दिया है, लेकिन अब इसके लिए हम लोग हम ऐसा करते हैं कि हमारे पास जितनी संपत्ति है उसको हम, जितनी भी जायदाद है, वसीयत है, उसको हम दान में देने के लिए लगा देते हैं। तो इनके पास ये बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, बहुत अमीर भी थे भाई, उस टाइम पर साइंटिस्ट वगैरह के पास बहुत पैसे हुआ करते थे, पॉलिटिकल पावर भी हुआ करती थी। तो इन्होंने क्या सोचा कि हम अपना जो भी वसीयत है वो दान में लगा देंगे। तो ये मर तो गए अठारह सौ छियानवे में, लेकिन अपनी वसीयत जो है ये दान में करने की घोषणा कर दी है कि इसको prize के रूप में दे दिया जाए, जो भी आने वाले टाइम पर आने वाली पीढ़ियों में जो भी साइंटिस्ट वगैरह होंगे उनको। अब इनकी मृत्यु तो अठारह सौ छियानवे में हो गई, लेकिन फिर इनकी मृत्यु के पांच साल के बाद nobel पुरस्कार की शुरुआत की गई और ये nobel पुरस्कार जो है ये पांच क्षेत्रों में दिया जाने लगा। और ये पांच क्षेत्र जो हैं कौन-कौन से थे, इनमें इकोनॉमी वाला छोड़ करके बाकी के पांच क्षेत्र सब इसमें शामिल थे, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और मेडिसिन, इसके अलावा लिटरेचर और पीस का। लेकिन इकोनॉमी वाला 1968 में शुरुआत हुई थी, सबसे लास्ट में याद रखना इकोनॉमी का 1968 में शुरू हुआ था इकोनॉमी का। क्लियर है nobel पुरस्कार। अब आ जाते हैं हम लोग इस बार के विजेताओं के बारे में। तो क्वेश्चन आंसर के माध्यम से हम लोग जानेंगे, पहले क्वेश्चन देखेंगे फिर उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे, ठीक है, जिससे आपको समझ में आए। उसके बाद एंड में हम लोग एक समरी देखेंगे।
कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन को किस क्षेत्र में nobel मिला हुआ है? आप लोग भी साथ साथ मैं चाहता हूं कमेंट करते जाओ। तो कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन को दोस्तों अभी हाल ही में चिकित्सा के क्षेत्र में मिला है nobel पुरस्कार। चिकित्सा यानी मेडिसिन के क्षेत्र में सबसे पहले दिया जाता है। ये दोनों हैं, ये दोनों बहुत बड़े बहुत फेमस डॉक्टर हैं और साइंटिस्ट भी हैं। इन्होंने क्या किया, इन्होंने दोस्तों एमआरएनए टीकों का विकास जो है डेवलपमेंट करने में अहम भूमिका निभाई। ये एमआरएनए जो टीके थे ये कोविड नाइनटीन के खिलाफ काफी ज्यादा प्रभावी, काफी ज्यादा इफेक्टिव हुए थे। तो इसके लिए, इनकी खोज के लिए इनको सम्मानित किया गया है। ये न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधनों से संबंधित खोज किए थे। तो इसमें कैटलिन कारिको जो हैं ये हैं हंगरी की, हंगरी की, और ड्रू वीसमैन जो हैं ये हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के। ठीक है, ये दोनों को आप देख लीजिए। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसे भौतिकी का nobel पुरस्कार दिया गया? तो ये भौतिकी का nobel पुरस्कार आपको बताना है। देखो, अगर आप लोग वीडियो अभी देख रहे होगे जब मैं ये अपलोड कर रहा हूं, तब ये सारी चीजें मैं आपको रटवा दिया हूं डेली करंट अफेयर में रिवीजन करा करा करके। लेकिन सोचो जब आपको ऐसा क्या हो कि जब आपका एग्जाम लगा हो आगे दो तीन महीने बाद और आप nobel prize की वीडियो ढूंढ रहे हो और उसके बाद आकर के देख रहे हो, तब आपके लिए ये चीजें नई होंगी। इसलिए बहुत ही केयरफुली देखो, बहुत ही ध्यान से देखो और आप इसको अच्छे तरीके से तैयार कर लो। इंपॉर्टेंट है वीडियो ये, ठीक है। Nobel prize इन फिजिक्स ये किसको दिया गया? तो इस बार तीन व्यक्तियों को फिजिक्स का nobel यानी कि भौतिकी का nobel दिया गया, पियरे एगोस्टिनी को, फेरेंक क्रॉस को और एनी एल हुइलियर को। उपरोक्त सभी ऑप्शन आपका हो जाएगा करेक्ट। ये हैं तीनों साइंटिस्ट जिनको दिया गया फिजिक्स का nobel. इनको किस लिए दिया गया कि इन्होंने क्या किया था, प्रकाश का जो पल्स होता है ना, लाइट का जो पल्स होता है, लाइट आप जानते हो पल्स के रूप में, वेव के रूप में चलती है, उसका एटो सेकेंड में माप किया। मतलब वो एक एटो सेकेंड में किस प्रकार से बिहेव करती है ये इन्होंने माप किया। परमाणु से भी छोटा, बहुत ज्यादा एटो सेकेंड मतलब आप समझ रहे हो, एटो सेकेंड इतना कम समय होता है, एटो सेकेंड यानी कि ten to power minus eighteen second. तो ten to power minus eighteen second में इन्होंने ये फाइंड किया, ये कैलकुलेट किया कि प्रकाश का जो छोटा-छोटा पल्स है वो किस प्रकार से उत्पन्न किया जाता है, किस प्रकार से चलता है। तो इससे ये साबित होता है कि इन पल्सों का उपयोग परमाणु और मॉलिक्यूल के अंदर की प्रक्रियाओं की छवियां निकालने में, यानी तस्वीरें निकालने में, इमेजेस निकालने में काम आ सकता है। ठीक है, तो फिलहाल पियरे एगोस्टिनी यूएसए के हैं, फेरेंक क्रॉस जर्मनी के हैं और एनी एल हुइलियर जो हैं ये फ्रांस की हैं। तो इनको nobel पुरस्कार 2023 मिला है फिजिक्स का। क्लियर। अगला, क्वांटम डॉट्स की खोज के लिए रसायन का नोबेल पुरस्कार दिए जाने की घोषणा हुई है, तो बताइए किसे दिया गया है? तो क्वांटम डॉट्स की खोज के लिए इस बार नोबेल पुरस्कार दिया गया है और इस बार मिला है मॉगी जी बोवेंडी को, लुइस ई ब्रस को और ओलेक्सी आई एकिमोव को। इसमें भी उपरोक्त तीनों ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ये ही हैं तीन विजेता, इनको दिया गया है क्वांटम डॉट्स की खोज के लिए। ये आपसे पूछा जाएगा, आपको ध्यान रखना है कि केमिस्ट्री में क्वांटम डॉट्स की खोज के लिए इस बार का nobel दिया गया है और इसके संश्लेषण के लिए। तो मोंगी जी वेवंडी जो हैं ये फ्रांस के हैं, लुई ई ब्रूस यूएसए के हैं और एलेक्सी आई एकिमोव जो हैं ये सोवियत रूस के हैं, लेकिन बाद में जाकर के अमेरिका में ही रह रहे थे। तो ये सभी चीजें हैं। अब आप देखो चौथा, साहित्य का nobel किसे मिला है? अच्छा, अब ये जो तीनों साइंस होता है ना, यानी फिजिक्स, केमिस्ट्री और ये मेडिसिन, ये तीनों साइंस के लिए दो और दो से अधिक विजेता है, यानी तीन फिजिक्स का, तीन केमिस्ट्री का, दो मेडिसिन का देखा आपने। इसके बाद जो तीन विजेता है ना, यानी कि साहित्य का, शांति का और इसके अलावा लिटरेचर का, इन तीनों के एक एक ही विजेता है इस बार, है ना। अच्छा, ये हर बार एक ही हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन इस बार एक ही है, ये ध्यान रखना। तो साहित्य का nobel पुरस्कार किसे दिया गया? साहित्य साहित्य का nobel पुरस्कार जॉन फोसे को दिया गया। जॉन फोसे आपको ये दिख रहे हैं, इन्होंने साहित्य की वजह से, अपने साहित्य की वजह से जो समाज में बदलाव लाए हैं उनकी वजह से ये दिया गया है। तो ये हैं नॉर्वे के रहने वाले और इनके उपन्यासों को एक एक शैली ही दिया गया है, मतलब इनका एक उपन्यासों की एक शैली ही प्रचलित हो गई है जिसे फॉसे मिनिमलिज्म कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फॉसे मिनिमलिज्म कहा जाता है। तो इनके साहित्य में दो दर्जन से अधिक नाटक लिखे गए हैं, उपन्यास, निबंध, कविता संग्रह, बच्चों के लिए कई किताबें बहुत सारी इन्होंने लिखी हुई हैं जॉन फोसे ने। तो साहित्य का यानी लिटरेचर का किसे मिला? जॉन फोसे, नॉर्वे के। शांति का nobel पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा हुई? ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। शांति का nobel पुरस्कार यानी Nobel Prize इन पीस, ये दोस्तों इस बार दिया गया नरगिस मोहम्मदी को। नरगिस मोहम्मदी ये दिख रही हैं आपको, नरगिस मोहम्मदी ये ईरान की हैं और इस टाइम पर भी ये जेलों में बंद हैं। इन्होंने ईरान में महिलाओं के खिलाफ जो अत्याचार हो रहे हैं उस पर आवाजें लगातार उठाई हुई हैं। ये अपनी जिंदगी का 31 साल, 31 ईयर जेल में गुजार चुकी हैं। अभी भी ये जेल में ही बंद हैं और जेल में ही रहते हुए इनको नोबेल पीस प्राइज मिला हुआ है इस बार का, नरगिस मोहम्मदी। तो यहाँ पर देखिए, इन्हें वहां पर महिलाओं को के प्रति जो होने वाले अत्याचार है उनके प्रति आवाज उठाने के लिए इनको इस बार का Nobel Prize दिया गया है पीस का। क्लियर? तो कहाँ की रहने वाली हैं? ईरान की रहने वाली हैं। चलिए, हाल ही में अर्थशास्त्र का यानी इकोनॉमी का nobel पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा हुई? तो इकोनॉमी का पुरस्कार इस बार दिया जाएगा दोस्तों किसे? क्लाउडिया गोल्डीन को। किसे? क्लाउडिया गोल्डीन को। तो क्लाउडिया गोल्डीन पाएंगे इस बार का इकोनॉमी का nobel, इकोनॉमी का nobel. इन्होंने क्या किया? इन्होंने अपनी अपनी सूझबूझ से, अपनी रणनीतियों से, अपने आइडियाज से गरीबों को कैसे गरीबी से मुक्त किया जाए, उभारा जा सके, इन्होंने वो आइडिया दिया। इस वजह से इनके कंट्रीब्यूशन के लिए ये पुरस्कार मिला है Nobel Prize इन इकोनॉमिक्स। ठीक है, तो श्रम बाजार के परिणामों की समझ को इन्होंने आगे बढ़ाया, खास करके महिलाओं के श्रम बाजार को, विमेन्स का कैसे उनका एम्प्लॉयमेंट मजबूत किया जा सके, उनका रोजगार उनका बढ़ाया जा सके, उनकी गरीबी दूर किया जा सके, ये इन्होंने बताया है। तो ये इकोनॉमी का Nobel Prize पाने वाली दुनिया की तीसरी महिला है, ये भी ध्यान रखना, इकोनॉमी का Nobel Prize पाने वाली। तो स्टॉकहोम के Royal Swedish Academy of Sciences के द्वारा ये दिया जाता है, जानते ही हो आप, और इसी के द्वारा फिजिक्स का और केमिस्ट्री का भी दिया जाता है। ठीक है, अर्थशास्त्र का nobel पुरस्कार सबसे अंत में 1968 में ये शुरू किया गया था। अब ये छह के छह क्वेश्चन हो गए, इन छह की समरी आप देख लो, उसके बाद हम लोग बात करेंगे इंडिया के कौन कौन विजेता रहे हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, मेडिसिन के कैटलिन कॉरिको और डू वीसमैन को मिला है, हंगरी और अमेरिका के हैं दोनों।
भौतिकी का पियरे एगोस्टिनी, फ्रैंक क्रॉस और एनी एल हुइलियर को मिला हुआ है, ठीक है, अमेरिका, जर्मनी और फ्रांस के हैं। रसायन विज्ञान का मॉगी जी बोवेंडी, लुइस ई ब्रस और ओलेक्सी आई एकिमोव को मिला हुआ है। साहित्य का, शांति का और इकोनॉमिक्स का, ये तीनों के एक एक विजेता हैं। जॉन फॉसे साहित्य के, शांति के नरगिस मोहम्मदी और इकोनॉमी के क्लाउडिया गोल्डीन, इन तीनों का नाम याद रखना है, ठीक। अब भारत के कौन कौन से विजेता रहे हैं आज तक जिन्होंने नोबेल पुरस्कार जीत रखा है, तो देखिए इनमें ब्रिटिश भारत के नागरिक की अगर बात करें, मतलब जब भारत नहीं आजाद था तब कौन कौन से लोग भारत के व्यक्ति थे जो जीते थे Nobel Prize, तो उसमें रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे, साहित्य का इन्हें मिला था 1913 में मिला था गीतांजलि के लिए। गीतांजलि के लिए ध्यान रखना, ये एशिया के पहले व्यक्ति बने थे नोबेल पुरस्कार जीतने वाले और भारत के इकलौते व्यक्ति हैं जिन्होंने साहित्य में नोबेल जीता हुआ है। इनके बाद साहित्य में कोई अभी तक भारतीय नहीं जीता है नोबेल। चंद्रशेखर वेंकट रमन, जिसे हम लोग सीवी रमन जानते हैं के नाम से, इनको 1930 में दोस्तों मिला था नोबेल पुरस्कार फिजिक्स के क्षेत्र के लिए और इन्होंने क्या खोजा था, रमन इफेक्ट की खोज की थी, रमन इफेक्ट की खोज करी थी, इसके लिए इनको मिला था Nobel Prize 1930 में मिला था। अब भारत गणराज्य के नागरिक की बात करें, मतलब भारत जब गणराज्य हो गया 1950 के बाद का, उसके बाद कितने भारतीयों को मिला, तो उसके बाद जो भारत में रहे, भारतीय मूल के थे और भारत में ही रहे, भारतीय नागरिक रहे, उनमें से दो व्यक्ति ऐसे हैं जिसे कि अमर्त्य सेन जी, इनको अर्थशास्त्र का नोबेल मिला है उन्नीस सौ अट्ठानवे में इनको मिला था। ऐसे ही कैलाश सत्यार्थी जी हैं, इनको शांति का यानी पीस का मिला था 2014 में। इनका नाम याद रखना, कई बार एग्जाम में पूछा गया है इन दोनों का नाम, क्यों? क्योंकि ये दोनों भारतीय हैं, पूर्णतया भारतीय हैं और भारत में ही रहे हैं, ठीक है। तो इन्होंने इन दोनों को इसीलिए एग्जामिनर बहुत ज्यादा बार पूछता भी है। अच्छा, ये जो है कैलाश सत्यार्थी जी, ये अपना बचपन फाउंडेशन के, अपना बचपन फाउंडेशन चलाते हैं, ये अपना बचपन फाउंडेशन चलाते हैं, इनको 2014 में मिला था और मलाला यूसुफजई के साथ इन्होंने शेयर किया था शांति का नोबेल। मलाला यूसुफजई पाकिस्तान की हैं, आप जानते हो, एक्टिविस्ट है और वो सबसे कम उम्र की विजेता हैं, याद होगा ना, मात्र 17 साल की उम्र में वो शांति का नोबेल पा गई थी 2014 में। तो ये दोनों जो हैं याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। अब ऐसे भारतीयों की बात करते हैं जो भारतीय मूल के तो हैं लेकिन भारत में नहीं रहते हैं, अन्य देशों में जाकर के रहते हैं और वहीं पर वो लोग खोज किए हैं और वहीं पर इसीलिए उनको सम्मानित किया गया है। जैसे डॉक्टर हरगोविंद खुराना जी थे, चिकित्सा का उनको नोबेल मिला था 1968 में, ये नोबेल पुरस्कार पाए थे। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर जी, ये फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार जीते थे उन्नीस सौ तिरासी में और इन्होंने चंद्रशेखर सीमा के लिए, चंद्रशेखर सीमा आप जानते हो ब्लैक होल के लिए इन्होंने बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट दिया, चंद्रशेखर सीमा लिमिट तय की थी। वेंकटरमन रामकृष्णन जी, ये रसायन विज्ञान के, अच्छा ये दोनों इंडिया मूल के तो हैं लेकिन जाकर यूएसए में रहते थे, ठीक है, और इसीलिए भारतीय मूल के यूएसए नागरिक कहेंगे। वेंकटरमन रामकृष्णन जो है ये रसायन विज्ञान का 2009 में ये जीते थे, ये भारतीय मूल के थे लेकिन यूके में जाकर रहते थे।
अभिजीत बनर्जी जी, ये इकोनॉमिक्स का पाए हुए हैं, अभी 2019 में पाए थे, ठीक है, अभी 2019 में ये पाए थे। ये भी भारतीय मूल के हैं लेकिन जाकर अमेरिका में रहते हैं। तो ये आपने देखा भारतीय विजेता। आप में, आपसे मेरा एक क्वेश्चन है कि आप कमेंट करके बताइए कि दलाई लामा को nobel कब मिला था, दलाई लामा को nobel पुरस्कार कब मिला था, कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने साथियों के साथ, और हाँ, ऐसी और वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर आप हमारे कोई पेड बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप MJT App पर जाइए, MJT App इंस्टॉल कीजिए, बिल्कुल क्लियर कट कॉन्सेप्ट के साथ इत्मीनान से आपको पढ़ाया जाता है, डिटेल के साथ। आप कोई सभी बैच लाकर, जा करके देखोगे, सबसे कम प्राइस में और सबसे बेहतरीन कंटेंट यहाँ पर देने की मेरी गारंटी रहती है। MJT education का आप TELEGRAM GROUP भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसकी पीडीएफ आपको वहां पर भेज दी जाएगी, आप पीडीएफ जा करके वहां से डाउनलोड कर सकते हो सर्च करके। इसके अलावा WhatsApp चैनल भी अपना आ गया है, तो WhatsApp चैनल को ज्वाइन करिए और इसको ज्वाइन करिए, फॉलो कीजिए यहाँ पर जा करके। यहाँ पर भी बहुत सारे कंटेंट आने वाले समय में आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।